नमस्कार प्यारे दोस्तों, मेरा नाम KUMAR GAURAV और मैं आपका VAP STUDY POINT channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। REASONING की आपकी क्लास यहां पर चल रही है और आपका अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हमने Coding Decoding चैप्टर स्टार्ट किया था। Coding Decoding मैंने आपको बताया था कि इसमें आपको तीन टाइप के क्वेश्चन करने हैं, लेटर कोडिंग, नंबर कोडिंग और मिक्स कोडिंग। हमने लेटर कोडिंग स्टार्ट कर दिया था। लेटर कोडिंग जिसमें आपके सात पैटर्न बनते हैं, सात में से हमने कल की क्लास में दो पैटर्न आपको करा दिए थे, बैकवर्ड, फॉरवर्ड और रिवर्स पैटर्न। ये दो पैटर्न पे हमने कल बात कर ली थी और इसके कुछ क्वेश्चन भी हमने किए थे। आज हम इससे आगे चलेंगे। उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, अभी आपका अल्फ़ाबेटिक सीरीज टॉपिक हुआ है जो आपका चैप्टर है, उसके बाद ये Coding Decoding है। ये दो चैप्टर कंप्लीट होने के बाद फिर हम प्रीवियस ईयर के जो पेपर्स हैं, आपके जो क्वेश्चन आए हुए हैं एग्जाम में, UPSI के एग्जाम में, हम उनको कराएंगे। तो एक क्लास में हम अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ और Coding Decoding के जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं उनको ले लेंगे और वो आपको कराएंगे। जो भी आपको लगते हैं कि हाँ ये आपको हो नहीं पाएंगे, जो इजी क्वेश्चन है वो आप कर लेंगे आराम से, और जो लगता है तो उनकी हम एक क्लास लेंगे और उनको हम उसमें डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आगे हम चलाते हैं। आज आज जो हमारा न्यू पैटर्न होगा वो होगा क्रॉस पैटर्न। क्रॉस पैटर्न के क्वेश्चन किस तरीके से होते हैं वो आज आपको सीखने हैं। चलिए, मैंने यहाँ पर ये चार एग्जाम्पल लिए हैं, ये सारे भी क्रॉस पैटर्न से ही रिलेटेड हैं, क्रॉस पैटर्न से सॉल्व हो जाएंगे। तो पहले मैं आपको क्रॉस पैटर्न के बारे में बता देता हूँ। मान लीजिए कि आपके पास यहाँ पे इस तरीके से कोई लेटर आता है, जैसे हैंड आ गया है, ठीक है, नीचे से आपका बी आई ई ओ ये एक लेटर है। तो क्रॉस पैटर्न में किस तरीके से बनता है, क्रॉस ही बनेगा जो पैटर्न बनेगा आपका। क्रॉस कैसे होता है, क्रॉस ऐसे होता है, यानी इस तरीके से आपका फॉरवर्ड बैकवर्ड या प्लस माइनस या वन और प्लस माइनस टू करके आ सकता है, तो क्रॉस में ही आएगा। ठीक है, ये क्रॉस बन जाएगा। अगर आपके पास पाँच हैं तो ऐसे आ जाएगा। ठीक है, और अगर आपके पास छः हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच और छः और नीचे भी, तो ऐसे क्रॉस बन जाएगा। ठीक है, और अगर आपके पास मान लें एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, तो आपका क्रॉस ऐसे भी बन सकता है। ये ये भी क्रॉस में ही आता है, ये इसके साथ आ जाएगा, ये इसके साथ आ जाएगा। ठीक है, ये भी क्रॉस है, ये भी क्रॉस है, ये भी क्रॉस है, यानी आपका क्रॉस ही बनेगा और किसी भी पैटर्न से रिलेटेड आपका बन सकता है। ठीक है, तो ये आप नोट कर लीजिएगा और क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। इसको रब कर देता हूँ मैं, नोट कीजिए, फिर क्वेश्चन करते हैं।
हैंड की कोडिंग बी आई ई ओ है, सिल्क की कोडिंग आपको बतानी है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, जो भी आपको लेटर दिया है उसकी नंबरिंग करेंगे। एच नंबर आठ, नंबर एक, चौदह और डी का हो जाएगा चार, ये बी का हो जाएगा दो, नौ, पाँच और ये पंद्रह। ठीक है, सभी की आपने नंबरिंग कर लिया है। अब आप देखिए कि किस तरह से ये आपका पैटर्न तैयार हो रहा है। अगर देखें आप फॉरवर्ड लगाते हैं तो फॉरवर्ड तो कहीं दूर तक नहीं है, आठ से दो आ रहा है, एक से नौ आ रहा है, चौदह से पाँच नहीं बन रहा है। और बैकवर्ड में दो में प्लस करेंगे तो आठ हो जाए, प्लस छः करेंगे तो आठ हो जाएगा। अब नौ से तो आठ माइनस करना पड़ेगा तब एक आएगा, इस तरीके से आ रहा है। ठीक है, तो हम बात करते हैं क्रॉस पैटर्न की। क्रॉस पैटर्न में हमें क्या करना है, ये आठ है, अगर आप इसको ऐसे लोगे और आठ में एक प्लस करोगे, आठ में एक प्लस करोगे नौ, तो ये आठ से एक बना नौ। इधर एक में आप एक प्लस कर देंगे तो ये ए से आपका बी बन जाएगा। ठीक है, उसके बाद उसके बाद ये चौदह है, चौदह में आप वन प्लस करेंगे चौदह और ये आपका एक हो जाएगा पंद्रह। ठीक है, चलिए उसके बाद ये चार में आप वन प्लस करेंगे, चार और एक यानी डी और एक करेंगे तो ये ई बन जाएगा। तो आपका क्रॉस पैटर्न बन गया है बिल्कुल। अब इसी क्रॉस पैटर्न को ध्यान में रखते हुए सिल्क की कोडिंग आप कर देंगे। सिल्क के नंबरिंग कर लीजिए सबसे पहले, एस नंबर उन्नीस, आई नंबर नौ, एल नंबर बारह और के नंबर ग्यारह। ठीक है, सभी में आपको वन प्लस करना है। उन्नीस में वन प्लस करेंगे बीस हो जाएगा और वो आपका कहाँ पर आएगा, इधर आ जाएगा। और बीस आप किसके अकॉर्डिंग, एजोटी के अकॉर्डिंग निकालेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा। नौ में वन प्लस करेंगे दस हो जाएगा और दस आपका इधर आएगा और दस आपका क्या हो जाएगा, जे हो जाएगा। बारह में आप एक प्लस करेंगे ये तेरह हो जाएगा, तेरह आपका इधर आ जाएगा और तेरह आपका क्या बताता है, एम को बताता है। ग्यारह में वन प्लस करेंगे बारह हो जाएगा और बारह आपका इधर आ जाएगा और ये हो जाएगा एल। ठीक है, ये आपका टी था और ये एल था। तो आपकी जो कोडिंग आई है वो है आपकी जे, टी, एल और एम। ये कोडिंग आई है, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्रॉस पैटर्न इस तरीके से लगेगा। अब क्वेश्चन नंबर दो हम करते हैं। ये डी नंबर चार पे है। थोड़ा स्पेस बनाने के लिए मैं क्वेश्चन नंबर एक को रफ कर देता हूँ, आप इसको नोट कर लीजिएगा।
डांसर की coding D G E P S F है, तो पब्लिक की कोडिंग बताइएगा। डांसर डी यानी चार, एक, चौदह, तीन, पाँच और अट्ठारह। चार, सात, पाँच, सोलह, उन्नीस और ये आपका छः। ठीक है, अब देखिए ज़रा कैसे बन रही है कोडिंग। चार से चार बन रहा है, एक से एक में छः प्लस करेंगे सात हो रहा है, चौदह से माइनस करना है पाँच, तो फॉरवर्ड और बैकवर्ड में तो बन नहीं रही है। अब क्रॉस में देखते हैं, क्रॉस में जब हम देखते हैं तो देखिए चार में अगर आप एक प्लस करते हैं तो पाँच बन रहा है, यहाँ से चार में अगर एक प्लस करते हैं पाँच बन रहा है, और अगर चौदह में चौदह माइनस बन रहा है तो ये वाला नहीं बनेगा। ठीक है, ये तीन पे नहीं बनेगा। आप यहाँ पे आ जाइए, चार से सात पे आते हैं, प्लस तीन करते हैं चार में तो सात बन रहा है, और एक में तीन प्लस करेंगे चार यहाँ पे बन जाएगा। ये चार में प्लस तीन किया तो चार और तीन सात, एक में प्लस तीन किया एक और तीन चार। ठीक है, अब आगे चलते हैं, ये एन है और ये चौदह है। चौदह से उन्नीस बनाते हैं तो पाँच प्लस करना पड़ेगा, सोलह बनाते हैं तो आपको दो प्लस करना पड़ेगा। अगर चौदह से उन्नीस बनाते हो पाँच प्लस करके तो फिर ई से ई बनना चाहिए था, पाँच से पाँच जो गलत हो जाएगा, लेकिन तीन में दो प्लस करके पाँच तो आपका ये हो जाएगा। चौदह में दो प्लस करेंगे, चौदह और दो सोलह बन गया, तीन में दो प्लस करेंगे, तीन और दो पाँच बन गया। अब पाँच में कितने प्लस करें, पाँच में एक प्लस कर दो तो ये हो जाएगा सिक्स, और अट्ठारह में एक प्लस कर दो तो ये हो जाएगा उन्नीस। ठीक है, आपका क्रॉस पैटर्न बन गया है। सिर्फ पहले आपको प्लस वन प्लस वन करना है, फिर प्लस टू प्लस टू, फिर प्लस थ्री प्लस थ्री करना है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले नंबरिंग, ये सोलह, इक्कीस, दो, बारह, नौ और तीन। पहले वाले में प्लस के तीन करने हैं आपको, दूसरे में भी प्लस तीन, फिर प्लस दो, प्लस दो, प्लस एक और प्लस एक। ठीक है, शुरू के जो दो अक्षर हैं, दो लेटर हैं, उनमें प्लस दो कीजिएगा, फिर सॉरी प्लस तीन कीजिएगा, फिर बाद के जो दो हैं उनमें प्लस दो और उसके लास्ट वाले जो हैं उनमें प्लस वन कीजिएगा। और कोडिंग बनाइए, ये यहाँ पे आएगा और यहाँ पे सोलह और तीन उन्नीस, और उन्नीस के लिए आप क्या करते हैं, उन्नीस के लिए आपका हो जाता है एस। ठीक है, इक्कीस और तीन चौबीस, चौबीस के लिए क्या हो जाता है एक्स, ये इधर आएगा और ये इधर आएगा। ठीक है, दो और दो चार, चार के लिए क्या होता है डी, बारह और दो चौदह, और चौदह के लिए क्या होता है एन।
नौ और एक दस, दस के लिए क्या होता है जे, और ये इधर आ जाएगा तीन और एक चार, और चार के लिए क्या होता है डी। तो ये जो कोडिंग हो जाएगी X S N D D J. Question number दो की कोडिंग आपकी हो गई है, इसको नोट कर लीजिए। चलिए इसको रफ कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। मेट्रो की coding B J W L O है, तो ड्राउन की कोडिंग बताइए। एम नंबर तेरह, ई नंबर पाँच, टी नंबर बीस, आर अट्ठारह और ओ हो जाएगा आपका पंद्रह। बी नंबर दो, जे दस, डब्ल्यू ट्वेंटी थ्री, एल बारह और ओ हो जाएगा आपका पंद्रह। ठीक है, अब इसको देखिए ज़रा ये किस तरीके से बन रहा है। अगर तेरह में से आप तीन माइनस करते हैं तो बनता है दस। तेरह में से आपने तीन माइनस किए तो बना कितना दस। पाँच में से तीन माइनस किए तो कितना बना दो, यानी माइनस तीन करके बन रहा है। आगे चलते हैं, ये बीस है, बीस में से कितना करेंगे, कुछ माइनस नहीं हो रहा है यहाँ पे, ठीक है ना। अगर देखें तो आठ, आठ माइनस हो रहा है और यहाँ पे पाँच माइनस हो रहा है, नहीं बन रहा है। अगर बीस में तीन प्लस कर दें तो कितना हो जाएगा, तेईस हो जाएगा। अट्ठारह में से कितना माइनस करें, माइनस के तीन कर लो ना, तो ये पंद्रह हो जाएगा। और पंद्रह में से कितने माइनस करें, माइनस के तीन कर लो, ये बारह हो जाएगा। कोडिंग आपकी तैयार हो गई है। पहले दो जो है वो माइनस के तीन, फिर प्लस तीन, और लास्ट वाले जो दो हैं वो माइनस के तीन वाली कोडिंग बना रहे हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए आप ड्राउन की कोडिंग निकालेंगे। डी नंबर चार पे है, आर नंबर अट्ठारह, ओ नंबर पंद्रह, डब्ल्यू ट्वेंटी थ्री और एन हो जाएगा आपका चौदह। ये माइनस के तीन, माइनस के तीन, ये प्लस के तीन, ये आपका माइनस के तीन और ये आपका माइनस के तीन। कोडिंग इस तरीके से होगी, ये, ये कोडिंग होगी, ठीक है ना। चार में से जब आप तीन माइनस करेंगे तो बचेगा एक, और एक ए पर होता है। अट्ठारह में से तीन माइनस करेंगे बचेगा पंद्रह, और पंद्रह ओ को बताता है। ये पंद्रह में तीन प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा अट्ठारह, और अट्ठारह आर को बताता है, ठीक है। उसके बाद तेईस में से तीन माइनस करेंगे तो बीस, और बीस टी को बताता है। चौदह में से तीन माइनस करेंगे तो आपके ग्यारह और ग्यारह के को बताता है। ये हो गई आपकी ड्राउन की कोडिंग, ठीक है बच्चों। इसको नोट कर लीजिए, फिर क्वेश्चन नंबर चार करते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को रफ कर देते हैं, क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर चार जो है आपका रेल की कोडिंग के सी टी एन से है, तो आपको बताना है C R O W N, C R O W की निकाल लो सिर्फ, डब्ल्यू एन की, ठीक है। रेल की कोडिंग के सी टी एन से है, तो आपको किसकी निकालनी है, आपको सी आर डब्ल्यू एन की निकाल लो, ठीक है। सी आर डब्ल्यू एन की निकालोगे, पहले आप नंबरिंग कीजिए, नंबरिंग के बाद फिर क्वेश्चन को सोल्व कीजिए। आर जो है नंबर अट्ठारह पे एक नौ बारह, ये ग्यारह तीन बीस और ये चौदह, ठीक है। अब देखिए ज़रा कैसे बन रही है कोडिंग। अगर हम आर देखें तो ये तीन में आपको पंद्रह प्लस करने पड़ेंगे तब जाके अट्ठारह बनता है, और ग्यारह में पंद्रह प्लस करके एक नहीं बन रहा है, ठीक है ना। तो अब आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे आ जाइए इधर। अगर आप अट्ठारह में दो प्लस कर दें तो कितना बन जाएगा, बीस। चलिए कोई बात नहीं। नौ में भी दो प्लस कर देंगे तो कितना बन जाएगा, ग्यारह बन जाएगा, ठीक है। एक में दो प्लस कर देंगे तो कितना बन जाएगा, तीन बन जाएगा, ये भी ठीक है। और बारह में दो प्लस कर देंगे तो कितना बन जाएगा, चौदह बन जाएगा। चलिए ये कोडिंग बनी है आपकी, पहले क्रॉस फिर दो सीधे बने हैं, ठीक है ना। ये मेथड आप यहाँ लगा देंगे, ये इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा, ये यहाँ पर और ये यहाँ पर। नंबरिंग कर लेंगे, तीन, अट्ठारह, तेईस और ये चौदह। अब आपको करना क्या है, सभी में दो प्लस कर देना है, ठीक है। तीन में दो प्लस करेंगे पाँच, पाँच के लिए हो जाएगा ई। उधर तेईस में दो प्लस करेंगे पच्चीस, पच्चीस के लिए हो जाएगा वाई। अट्ठारह में दो प्लस करेंगे बीस और बीस के लिए क्या हो जाएगा टी। और चौदह में दो प्लस करेंगे सोलह, सोलह के लिए क्या हो जाएगा पी। ये आपकी कोडिंग आ गई है, ठीक है। तो क्रॉस पैटर्न से रिलेटेड मैंने आपको चार तरह के क्वेश्चन करा दिए हैं और ये जो है आपका क्रॉस पैटर्न वाला टॉपिक कंप्लीट होता है। इसके बाद हम नया पैटर्न स्टार्ट करते हैं, इसको नोट कर लीजिए, आगे चलते हैं। तीन तरह के पैटर्न आपके हो गए हैं। अब हम बात करते हैं चौथे पैटर्न की। इस पैटर्न को हम बोलते हैं पोजीशन बेस्ड पैटर्न। ये पोजीशन बेस्ड पैटर्न किस तरीके से आपका काम करता है, तो पोजीशन आप क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप पता लगा सकते हैं। तो मैं क्वेश्चन ही करा देता हूँ, उसी से आपको समझ में आ जाएगा। इसमें आपको नंबरिंग करने की ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन को देखिए और उसी से समझिए। आप नंबरिंग करेंगे उसमें टाइम चला जाएगा, तो टाइम आपको वेस्ट नहीं करना है। देखिए ये है आपकी मदर्स की कोडिंग जो है S R E H T O M से है, ठीक है। तो आपको किसकी कोडिंग बतानी है, तो आपको बतानी है ये Brought, B R O U G H T, coding इसकी बतानी है, ठीक है। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। आप देखिए ये एम से स्टार्ट हो रहा है, M O T H E R S ऐसे हो रहा है, और इसकी कोडिंग क्या है, M O T H E R S, यानी आप इधर से स्टार्ट करते हैं लिखना और इधर से कोडिंग आ जाती है, ठीक है। आपको लेटर का नंबर लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपने देखा कि ये इधर से स्टार्ट कर रहे हैं लिखना और ये इधर से वापस रिटर्न लिख रहा है, तो यानी कोडिंग इसकी सेम ही हो गई। तो इस तरीके के कोडिंग को बोलते हैं पोजीशन बेस्ड पैटर्न। ये आपके पास ब्रोट है, ब्रोट की कोडिंग क्या हो जाएगी, अगर मान लीजिए कि आपके पास B R O U G H T, तो इसकी कोडिंग आप कैसे करेंगे, टी को इधर से लिख दो, T H G U O R B, तो ये कोडिंग हो जाएगी ब्रॉड की, ठीक है। उसके बाद ह्यूमिडिटी की जो कोडिंग है वो U H I M I D T Y है, तो पॉलिटिक्स की कोडिंग आपको बतानी है, इसको भी देखते हैं। ये एच यू लिखा जा रहा है, फिर कहाँ है एच यू, यहाँ पर है हमारा, यानी एच हमारा और यू हमारा, ठीक है, एम और आई, डी और आई, ठीक है, टी तो बिल्कुल सीधा है और वाई भी सीधा है, तो इस तरीके से आप कोडिंग का पता लगा सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से आप नंबर को लिख दो उधर, यानी पी इधर हो जाएगा, ओ इधर हो जाएगा, एल इधर, आई इधर, टी इधर, आई इधर, तीन तो आपके क्रॉस बन रहे हैं। सी को आपको सीधा लेना है, फॉरवर्ड ले लीजिए, और एस को भी फॉरवर्ड ले लीजिए। कोई भी नंबर या कोई भी आपको इसमें प्लस माइनस नहीं करना है, आपको ये जो लेटर हैं ऐसे ही लिख देने हैं। ओ को यहाँ पे लिखो, पी यहाँ पे, I L I, ये टी, ये सी और ये एस। जैसे आपको कोडिंग दे सवाल में उसी तरीके से कोडिंग को लिख लीजिए, ठीक है। चलिए दो क्वेश्चन हो गए, नोट कीजिए, उसके बाद आगे करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, डिस्ट्रीब्यूशन की जो कोडिंग है वो E R T S I D और N O I T U B. उसके बाद सब्सटीट्यूशन की कोडिंग आपको बतानी है। अब देखिए ज़रा डिस्ट्रीब्यूशन से कोडिंग कैसे बन रही है, ध्यान में रखना है। इस तरह का जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो आपका पोजीशन बेस्ड क्वेश्चन में ही आ सकता है, फॉरवर्ड बैकवर्ड रिवर्स या क्रॉस में नहीं आ सकता, ठीक है। क्रॉस में आ सकता है तो ईजिली पूछा जाएगा बस, लेकिन सब्सटीट्यूशन जो है आपका, इसकी कोडिंग जो निकालनी है वो डिस्ट्रीब्यूशन को ध्यान में रख के निकालनी पड़ेगी। पहले उसको देखते हैं कैसे हो रहा ये सवाल। आप देखिए यहाँ से ये D I S T R I, D I S T R I, यानी आपने इसको आधा ब्रेक किया, यहाँ से आप स्टार्ट हुए थे और आपने यहाँ तक उल्टा किया, ठीक है, तो ये आपने आधा ब्रेक किया। फिर यहाँ से चलिए B U T I O N, ये आप इधर से गए B U T I O N, यानी तीन तीन छः, आपने जो छः लेटर हैं उसके बीच में से ब्रेक कर लिया है, तीन तीन छः, आप इसको ब्रेक कर लेंगे और सॉल्व कर देंगे। मतलब ये कितना ईजी सवाल है। कहाँ से डी से स्टार्ट था, आपने कहाँ से स्टार्ट कर दिया, आई से स्टार्ट कर दिया। आप भी इधर से पीछे से स्टार्ट कीजिए, I T S B U S, उसके बाद इधर से कीजिए N O I T U T. Question solve हो गया है आपका, ठीक है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। चलिए पोजीशन बेस्ड पैटर्न के दो क्वेश्चन और करते हैं हम, ठीक है। ये नंबर चार और नंबर पाँच है। नंबर चार PHYSICS है, जो PHYSICS की कोडिंग है C H I P double S Y है, तो हिस्ट्री की कोडिंग आपको बतानी है। अब आप ज़रा ध्यान से देखिए, PHYSICS में सबसे छोटा जो अक्षर है वो सी है, सबसे छोटा जो लेटर है सी को सबसे पहले लिया, फिर एच सी से बड़ा है, बाकियों से छोटा है। एच के बाद आई पी डबल एस और वाई। आप देखते हैं तो हमने ये सभी अक्षरों को आरोही क्रम या इंक्रीजिंग सीरीज़ में आपने लगाया है, अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ को इंक्रीजिंग ऑर्डर में, ठीक है। इसी तरीके से आपको हिस्ट्री को लगाना है और इस तरीके से लगाने के लिए अगर क्वेश्चन गलत ना हो तो आप ये जो आपको लेटर हैं इनकी नंबरिंग कीजिए। नंबर आठ, नौ, ये उन्नीस, टी हो जाएगा बीस, ओ पंद्रह, आर आपका हो जाएगा अट्ठारह और वाई हो जाएगा आपका पच्चीस। अब देखिए ज़रा सबसे छोटा जो लेटर है आपका वो है एच। एच को आप पहले लिखें, आई क्योंकि नौ है, उसके बाद फिर आप देखते हैं पंद्रह, पंद्रह पे हो जाएगा ओ, पंद्रह के बाद अट्ठारह आर और फिर उन्नीस एस, बीस टी और पच्चीस वाई। ये आपका हिस्ट्री की कोडिंग आ गई, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। फीडर की जो कोडिंग है वो D double E F R है, बिल्कुल इसी तरीके से सबसे छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा। कॉमन की कोडिंग निकालिए, पहले नंबरिंग कीजिए, तीन पंद्रह तेरह तेरह पंद्रह चौदह, यानी पहले सी होगा, उसके बाद तेरह यानी एम एम, फिर एन, बाकी दो बचे हुए ओ, ये आंसर आ जाएगा। तो पोजीशन बेस्ड पैटर्न के क्वेश्चन आपके हो गए हैं, इसको आप नोट कीजिए, फिर हम आगे करते हैं। नंबर पाँच, ये आपका ऑपोजिट लेटर पैटर्न है। ऑपोजिट लेटर पैटर्न, इससे रिलेटेड Coding Decoding में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी हम देख लेते हैं। चलिए, ऑपोजिट लेटर क्या होता है आप जानते हैं, जैसे ए जेड के साथ आता है, सबसे पहली क्लास में मैंने आपको कराया था। बी वाई के साथ आया है, कानपुर, लाव, मोदीनगर, दूध वाला, इस तरीके से जितने भी आपके 26 लेटर हैं वो सारे के सारे अपोजिट लेटर हैं, एक दूसरे के साथ आते हैं, ठीक है। अब देखिए ज़रा, ये के की पी से कोडिंग है, कानपुर, इंडियन रेलवे, कानपुर, ये मोदी नगर और ये जीटी रोड, ठीक है। यानी इनकी एक दूसरे की आपस से जो कोडिंग है वो अपोजिट लेटर के अकॉर्डिंग है। इसी तरीके से आप रेल की कोडिंग बताइए, रेल इंडियन रेलवे, ए से जेड हो जाएगा आज, ये इंडियन रेलवे और ये एल ओ लव हो जाएगा, ठीक है ना। तो रेल की जो कोडिंग आ गई वो हो गई आई जेड आर ओ। इसी तरीके से हैंड की जो है high school A Z Modi Nagar Doodhwala, ठीक है। हैंड की जो कोडिंग हो गई S Z M W. Silk की कोडिंग बताइए, high school, Indian railway, love और ये कानपुर। आंसर आ गया। तो अपोजिट लेटर पैटर्न में इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, आप आराम से निकाल सकते हो, ठीक है। एक क्वेश्चन और अगर हम देखें, बात करें इसमें फाइंड ऑड वन, या आप कह सकते हैं विषम छांटिए, एक क्वेश्चन है ये, इसमें ऑप्शन आपको दे देगा A K P, B M N, C C O और डी एल ओ, ठीक है ना। अब आप बताइए इसमें कौन सा विषम है, विषम आपको छांटना है। के पी कानपुर हो गया, M N Modi Nagar, C O, C O में तो कोई आता नहीं है ना ऐसा जो ऑपोजिट लेटर को डिनोट करे, एल ओ लव, तो आपका जो विषम हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सी ओ हो जाएगा ऑपोजिट लेटर से। इस तरीके से भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, आप इसको नोट कीजिए ज़रा, फिर उसके बाद हम ये नंबर पाँच स्टार्ट करते हैं, नंबर छः सॉरी। चलिए नंबर सिक्स पैटर्न जो है हमारा कॉमन कोडिंग आता है। कॉमन कोडिंग में क्वेश्चन आपके सामने है, इस तरीके से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। मैंगोज़ की जो कोडिंग है Z Y X W V U T है, एप्पल की coding Y double S M U है। ये दोनों आपको गिवन रहेंगे, तब आपसे पूछेगा कि ग्रेप्स की कोडिंग बताइए, ठीक है। ये आपको ऑप्शन दे देगा, आंसर आपको इसमें से चूज़ करना होता है। तो ये क्वेश्चन जो है कॉमन कोडिंग का वो किस तरीके से होता है उस पर हम बात करते हैं, ठीक है। ये जो दोनों आपको दिए हुए हैं, इन दोनों में से आपको ये देखना है कि जो इधर वैल्यू आई है वो उधर भी आई है क्या, दोनों में सेम आई है, कौन सी वैल्यू है वो। अगर हम देखें इधर ए और इधर भी ए, ए की कोडिंग वाई से है, उधर भी ए की कोडिंग वाई से है, दोनों में से एक कॉमन हो गया। अब और कुछ कॉमन आ रहा है और आ रहा है, इधर ई से जो है वो यू आ गया, इधर भी ई से क्या आ गया, यू आ गया।
अब दो दो कॉमन हो गए, यानी इधर से और उधर से दोनों साइडों से आपको कुछ ना कुछ कॉमन जरूर आएगा इस तरह के सवाल में, ठीक है ना। वो कॉमन होता है, जब कॉमन आ जाए तो कॉमन कोडिंग का क्वेश्चन होगा। अब जब कॉमन आ गया तो अब देखते हैं कि हमारा जो ए है वो किसकी कोडिंग है, वाई की। तो हम ग्रेप्स में जो ए हो जाएगा, ए की कोडिंग क्या हो जाएगी, वाई हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद ऊपर से जितने भी लेटर हैं उन सबके नीचे जो भी कोडिंग है अपने क्वेश्चन में देखिए और नीचे वो कोडिंग को लिख दीजिए। सबसे पहले जी को देखते हैं, जी, जी कहाँ है, ये रहा, जी के साथ क्या है, डब्लू, तो जी की कोडिंग क्या हो जाएगी, डब्लू। आर, आर देखिए ऊपर आर है, आर ऊपर नहीं है, आर को अभी छोड़ दीजिए। पी, पी देखिए, पी ये रहा, पी की एस, पी की एस, तो आप पी की कोडिंग जो लिखेंगे वो लिख देंगे एस। ई की कोडिंग देखिए, ऊपर ई है, ई की तो यू है, तो आप यू लिख दीजिए। एस, एस की कोडिंग क्या है, एस की कोडिंग है आपके पास टी। आपके पास किसकी कोडिंग रह गई, आर की कोडिंग रह गई, ठीक है। बाकी आपके पास आ गया W Y S U T, क्योंकि आर इसमें नहीं है तो आर की कोडिंग क्या होगी, आर की कोडिंग एक न्यू नंबर होगी, क्या होगी, न्यू लेटर। जो लेटर, तो आपका जो आर है, तो जो आर है, आर की जो कोडिंग होगी वो न्यू लेटर होगा। न्यू लेटर यानी जो ऊपर नहीं आया हुआ है, ठीक है, नीचे आ सकता है बट ऊपर नहीं आया हुआ है। अब देखते हैं हमारे जो ऑप्शन है उसमें आंसर कहाँ कहाँ पर आ रहे हैं। लास्ट में वाई एस यू टी होना चाहिए, Y S U T, Y S U T, Y S U T, और पहले डब्लू होना चाहिए, डब्लू डब्लू और ये डब्लू। अब आप देखते हैं कि जो सी है ये तो आपका ऑप्शन में आंसर नहीं होगा, ठीक है, इन तीनों में से एक होगा। अब देखते हैं हम सबसे पहले नीचे से स्टार्ट करते हैं, एम, ये जो हमारा एम है आर की कोडिंग हो सकता है क्या? अब देखते हैं जो हमारा एम है वो तो एल की कोडिंग है, जब ये हमारा एम एल की कोडिंग है तो ये आर की कोडिंग तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो आप कह सकते हो जो एम है वो आर की कोडिंग नहीं हो सकता, तो आपका ये डी भी गलत हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं टी की। अब टी जो है वो आर की कोडिंग होगा क्या? टी जो है वो किसकी कोडिंग है, एस की कोडिंग है, तो ये जो टी है वो आर की कोडिंग भी नहीं हो सकता, तो आपका आंसर ये भी गलत हो जाएगा। फिर आप बात करते हैं ए में, ठीक है। अब आप ए नीचे देखिए कि नीचे ए कहीं है, नहीं है। ए की कोडिंग तो वाई है, ए की कोडिंग तो वाई है, बट ए किसी की कोडिंग नहीं है, तो ए आर की कोडिंग हो सकती है ना, क्योंकि ए न्यू लेटर है और ये नीचे नहीं है, ऊपर है, कोई बात नहीं है, तो इसलिए आपका जो ए हो जाएगा वो आर की कोडिंग हो जाएगा और ए की कोडिंग वाई है आपकी, ठीक है। तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो ये हो जाएगा। आप सभी को समझ में आ गया होगा, इसको ज़रा नोट कर लीजिए। उसके बाद क्वेश्चन हम दूसरा देखते हैं, ठीक है, नोट कीजिए ज़रा।
चलिए कॉमन कोडिंग का दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। अगर आपको पहला क्वेश्चन क्लियर नहीं हुआ है तो इस क्वेश्चन को आप समझ लीजिए, ठीक है ना, मेथड आपको क्लियर हो जाएगा। करना क्या होता है, ऑरेंज की जो कोडिंग है ये है, ग्रेप्स की, ग्रेप की कोडिंग ये हो जाएगी, तो एप्पल की कोडिंग आपको निकालनी है, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं कि दोनों में कॉमन कौन सा है। दोनों में अगर आप देखें तो जी यहाँ पर है और जी यहाँ पर है, ये जी हो जाएगा और ये जी हो जाएगा। उसके बाद आर और आर, ये आर और ये आर, उसके बाद ए भी है आपका, ए और ये ए, ठीक है, और ई भी है, तो सभी कॉमन हो गए। बस उधर पी को छोड़ कर इधर ओ और एन को छोड़ के, ठीक है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। ए की कोडिंग क्या आएगी, वी आ जाएगी। पी की कोडिंग क्या आएगी, एम, इस पी की कोडिंग भी एम हो जाएगी। एल की कोडिंग क्या हो जाएगी, एल है ऊपर कहीं नहीं है, छोड़ दीजिए। ई की कोडिंग क्या हो जाएगी, वाई, यानी जो एल की कोडिंग होगी वो क्या हो जाएगा, वो एक न्यू लेटर हो जाएगा, ठीक है। एल की कोडिंग न्यू लेटर हो जाएगा। अब आप ऑप्शन में आ जाइए और ऑप्शन से अपना आंसर निकालिए, वी एम एम। तो जहाँ पर भी सबसे पहले वी एम एम होगा और लास्ट में वाई होगा, वी एम एम और वाई, इस दोनों में तो है नहीं, तो ये दोनों तो आपके आंसर हो ही नहीं सकते। अब देखना है कि यू, यू देखिए, यू जो है आर की कोडिंग है, आपको चाहिए एल की कोडिंग। यू आर की कोडिंग है, इसलिए ये तो आपका आंसर होगा नहीं, तो क्या बचता है, यही बचता है आर, ठीक है। तो आर जो है एल की कोडिंग हो जाएगा, आपका ये आंसर आ गया। समझ में आ गया होगा सभी बच्चों को। इसके बाद आपका लास्ट पैटर्न बचा है कॉमन कोडिंग के बाद, तो आप इसको नोट कर लीजिए, उसके बाद उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। चलिए सातवां पैटर्न करते हैं, इलॉजिकल पैटर्न। सातवां जो पैटर्न है वो इलॉजिकल, इलॉजिकल यानी अमान्य, इलॉजिकल को हिंदी में अमान्य बोलते हैं, जो पैटर्न लॉजिक से ना हो, ठीक है। लॉजिक के पैटर्न सभी हम छह पैटर्न में डिस्कस कर चुके हैं, ये सातवां पैटर्न है, इसको हम इलॉजिकल पैटर्न बोलते हैं। ये किस तरीके से आपके आ सकते हैं, चलिए देखते हैं। ये है टी एस ए ई और टी एस ई डब्ल्यू, यानी टी एस ए ई की जो कोडिंग है वो टी एस ई डब्ल्यू से है, तो एच टी आर ओ एन की कोडिंग आपको बतानी है। आप ज़रा इनको ध्यान से देखना है और इनको सही तरीके से लिख लीजिए सबसे पहले, मतलब कि ये अब आंसर है जो आप कर रहे हैं, ठीक है ना। अगर सही तरीके से देखें तो इसको उल्टा लिखें तो ये हो जाएगा ई ए, मैं यहाँ ना लिख के इसके ऊपर ही लिख देता हूँ, ई ए एस टी, क्या बना, ईस्ट। इसको उल्टा लिखेंगे डब्ल्यू ई एस टी, क्या बना, वेस्ट। इसको उल्टा लिखेंगे एन ओ आर टी एच, क्या बना, नॉर्थ। तो उसके बाद जो कोडिंग आएगी वो आपकी यहाँ पे आएगी, ठीक है। और ईस्ट वेस्ट नॉर्थ, अगली कोडिंग क्या होगी, अगली कोडिंग होगी साउथ। बट ये सभी उल्टे लिखे हैं तो आप भी इसको उल्टा लिखेंगे, H T O U, sorry H T U O S, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें से देख लीजिए कौन सा है, एच टी, यहाँ पे यू आना चाहिए, ठीक है, आपका ऐसा ये गलत है, एच टी यू नहीं है, एच टी ये टी एच से ये हटा, एच टी यू ओ एस, आपका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। इलॉजिकल क्वेश्चन कुछ इस तरीके से होते हैं, ठीक है, तो इसको नोट कर लीजिए। फिर आगे एक क्वेश्चन और हम ले लेते हैं, उसके बाद क्लास को आराम दें। इलॉजिकल पैटर्न से रिलेटेड क्वेश्चन नंबर दो है, इसको देख लेते हैं। ये वाई आर ई एल की जो कोडिंग है वो ई एल ए टी है, तो एल डी सी ओ की कोडिंग बताइए, आंसर आपको दिया गया है, ठीक है ना। इसको आप सही तरीके से लिखें तो ये अगर हो जाएगा तो ये हो जाएगा early, E A R L Y, early यानी जल्दी। इसको सही से अगर आप लिखते हैं तो ये हो जाएगा एल ए टी ई, ठीक है ना। यानी सभी जो लेटर हैं उनको सही क्रम में लिख के आपने क्या बनाया, एक वर्ड बनाया, एक शब्द बनाया जिसका अर्थ होता है अर्ली या जल्दी, ठीक है ना। ये लेट, इससे हो जाएगा देरी, इसमें अगर इसको लिखें तो ये सी ओ एल डी, ये C O L D cold, ठीक है ना, कोल्ड यानी ठंडा, और जब कोल्ड है तो उसका अपोजिट क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका हॉट, एच ओ टी। तो आंसर में क्या आना चाहिए, एच ओ और टी आना चाहिए। देखिए यहाँ पे एच है, टी है, लेकिन ओ नहीं है। यहाँ पे एच है, ई नहीं, हटाइए इसको भी, ये भी हटाइए, एच टी ओ टी, ये देखिए इसमें टी एच ओ या एच ओ टी, यही आपका इन तीनों से मिलकर क्या बन जाएगा, हॉट। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, टी एच ओ, आपका आंसर हो जाएगा टी एच ओ, ठीक है, नोट कर लीजिए इसको। तो आज की क्लास में आपके टोटल जो आपका Coding Decoding है, सात पैटर्न करा दिए गए हैं जो लेटर कोडिंग था। अब आपका नंबर कोडिंग हम अगली क्लास में स्टार्ट कराएंगे और उसके बाद आपका मिक्स कोडिंग और उसके बाद ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। और ये चैप्टर जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा फिर हम जो प्रीवियस पेपर्स हैं उनसे क्वेश्चन उठाएंगे और वो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना रहने देते हैं। तो चलिए सभी को मैं आपको नमस्कार बोलता हूँ, नमस्कार।